बहुत सारे लोग वैसे होते हैं कि जिन्हें सेमिनार कंडक्ट करने की जरूरत पड़ती है। अब सेमिनार भी जो है वो दो प्रकार के होते हैं। नॉर्मली तो जो सेमिनार्स होते हैं वो वैसे होते हैं कि जिसके लिए प्रिपरेशन करने का समय मिलता है, ये पहले प्रकार के सेमिनार्स होते हैं। और जो दूसरे टाइप के सेमिनार्स हो सकते हैं वो वैसे हो सकते हैं कि जिनमें हमें अचानक जो है वो सेमिनार कंडक्ट करने की जरूरत पड़े। तो आज के इस वीडियो में हम आपको यह बताने वाले हैं कि आपको अचानक सेमिनार कंडक्ट करना हो तो उसे आप कैसे कंडक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको तीन टिप्स देने जा रहे हैं, उन्हें आप ध्यान से सुनिएगा जो आपको उपयोगी हो सकती है। ये टॉपिक हमने इसलिए पसंद किया हुआ है क्योंकि रिसेंटली हम भी एक जगह पर गए थे कि जहां पर ऑर्गेनाइजर ने हमें कहा कि आप सेमिनार को कंडक्ट यहां पर प्लीज कीजिए, तो हमने वहां पर सेमिनार कंडक्ट किया था और ऑन द स्पॉट उसे जो है वो कंडक्ट किया था। तो हमारी इस वीडियो में आपके लिए जो सबसे पहली टिप है वो यह है कि हमें ऑडियंस में से किसी एक व्यक्ति से बात करनी है और किसी एक ऑर्गेनाइजर से रिक्वायरमेंट्स को भी जाननी है। इसे जो है वो अच्छे से समझते हैं। अब जहां पर भी आप जाते हैं वहां पर आपको अचानक अगर सेमिनार कंडक्ट करना पड़े तो आपको करना ये चाहिए कि किसी भी एक जो है वो ऑडियंस के मेंबर के साथ थोड़ी बात करनी चाहिए। देखिए होता क्या है कि आप किसी नई जगह पर जाते हैं तो वहां पर जो है वो आपको कुछ क्वेश्चंस भी हो सकते हैं कि यहाँ पर ये ऐसा क्यों है, यहाँ पर ये वैसा क्यों है, ऐसे प्रश्न जो है वो आपको हो सकते हैं। वहाँ का जो एटमॉस्फेयर होता है, मतलब कि वहाँ का जो माहौल होता है उससे जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं। वहाँ क्या एक्टिविटीज करवाई जाती है उसके रिलेटेड सवाल हो सकते हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस को जो है वो आपको एक व्यक्ति से पूछना है और कोशिश करनी है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो जानकारियां आप उस जगह के बारे में एकत्रित करें। इससे आपको जो है वो पहले एक आइडिया मिलेगा कि यहाँ पर क्या होता है और कैसे होता है। उसके बाद आपको करना यह है कि ऑर्गेनाइजर में से किसी एक व्यक्ति से जो है वो हमें उनकी एक्सपेक्टेशंस के बारे में जानना है। मतलब जिन लोगों ने ये सेमिनार को ऑर्गेनाइज करने के बारे में सोचा हुआ है, अगर बहुत सारे लोग हैं तो किसी एक व्यक्ति को कुछ पूछना है कि बताइए कि आप जो है वो हमसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि हम किन विषयों के ऊपर जो है वो आपकी ऑडियंस के साथ बात करें। तो ऐसे जो है वो पूछकर आपको एक आइडिया मिलेगा कि वो क्या एक्सपेक्ट करते हैं आपसे। तो उन चीज़ों को भी आप जो है वो अपने सेमिनार के अंदर शामिल कर सकते हैं और जो ऑब्जेक्टिव है ऑर्गेनाइजर्स का भी, उन्हें भी पूरा करने में आप उनकी मदद कर सकते हैं। तो ये हमारी सबसे पहली टिप आप लोगों के लिए है कि अचानक सेमिनार कंडक्ट करने के लिए ऑडियंस में से किसी एक व्यक्ति के साथ थोड़ी बातें कीजिए और किसी एक ऑर्गेनाइजर से उनकी एक्सपेक्टेशंस के बारे में भी जानिए। आगे बढ़ते हैं और अचानक सेमिनार कंडक्ट करने के लिए जो हमारी दूसरी टिप आप लोगों के लिए है वो यह है कि हमें कुछ ही मिनट्स में हमारे मेन पॉइंट्स को तैयार कर लेने हैं। अब देखिए, जब आप कहेंगे कि हाँ ठीक है, चलो हम जो है वो सेमिनार को कंडक्ट करते हैं, तो ऐसा तो है नहीं कि सभी लोग जो आपके सामने तुरंत बैठ जाएँगे, आपको स्टेज के ऊपर खड़े हो जाना है और बोलने की शुरुआत करनी है। आपको बीच में पाँच, दस या पंद्रह मिनट का समय मिलेगा कि जिसमें थोड़ा अरेंजमेंट किया जाएगा और फिर आपको जो बोलने की जो है वो स्टार्टिंग करनी होगी। तो यहाँ पर आपके पास जो पाँच से लेकर पंद्रह मिनट का समय होता है उसमें आपको अपने माइंड को जो है वो यूज करके मेन पॉइंट्स को तैयार कर लेने हैं कि आप कौन से मेन पॉइंट्स को इस सेमिनार के अंदर कंडक्ट करना चाहते हैं जो सेमिनार उसमें कवर करेंगे। अब ये जो मेन पॉइंट्स हो सकते हैं वो कैसे तय करने हैं, तो आपके पास जो है वो पहले तो ये चीज़ जरूरी है कि जिस विषय के ऊपर आपको सेमिनार कंडक्ट करना है उसका नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि पब्लिक स्पीकिंग एक विषय है तो हमें पब्लिक स्पीकिंग का नॉलेज होना चाहिए। वैसे जिस विषय पर आपको सेमिनार कंडक्ट करना है उसका आपके पास ज्ञान होना चाहिए। वो जो विषय हो सकता है वो हो सकता है फॉर एग्जाम्पल कि पेरेंटिंग, ये भी विषय हो सकता है, या फिर ये विषय हो सकता है एग्जाम्पल के तौर पर कि एग्जाम्स के लिए तैयारी करना, ये विषय हो सकता है। कोई भी जो है वो विषय हो सकता है कि जिसके अंदर आपकी मास्टरी हो सकती है। तो अब करना ये है कि वो पाँच से पंद्रह मिनट के समय में हमें सोच लेना है कि कौन से मेन पॉइंट्स को हम कवर करेंगे। ये मेन पॉइंट्स को कवर करने के लिए आपको जो है वो पहले पॉइंट में जो इंफॉर्मेशन मिली ऑडियंस के किसी मेंबर से, उसको ध्यान में रखकर जो है वो तैयार करने चाहिए। एक जो ऑर्गेनाइजर है उन्होंने बताया कि उनके एक्सपेक्टेशंस क्या है, अगर वो कहीं ना कहीं आपके विषय से मैच हो रही है तो आपको जो है वो एक्सपेक्टेशंस को ध्यान में रखकर भी कुछ पॉइंट्स को रेडी करने चाहिए। और जो एक दूसरा तरीका है कि जिससे जो है वो एक्सपेक्टेशंस जो उनकी है उसके अलावा हमारे कंटेंट को तैयार करना चाहिए, वो जो एक अलग और एक तरीका है वो है कि हमें जो है वो ऑडियंस को जो है वो ऑब्जर्व करके ये तैयार करना चाहिए। ऑडियंस जो है वो किस प्रकार की हमें लग रही है, जैसे उनकी ड्रेसिंग को ध्यान में रखकर आप ये तय कर सकते हैं, या फिर उनका जो अटेंशन लेवल है आपके ऊपर उसको ध्यान में रखकर आप तय कर सकते हैं। वो लोग बातें कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं उसको जो है वो आप देखकर ये तय कर सकते हैं कि कौन से पॉइंट्स रखने चाहिए। वो जो पर्टिकुलर जगह है वहाँ पर जो है वो उनका बैठने का तरीका, उनका खड़े रहने का तरीका, उसके ऊपर से आप जो है वो तय कर सकते हैं कि आपको अपने कंटेंट में कौन सी चीज़ें शामिल करनी चाहिए। ये सभी जो है वो पैरामीटर्स को ध्यान में रखकर आप ये तय कीजिए कि कौन से पाँच से लेकर सात पॉइंट्स को आप कवर करेंगे डिपेंडिंग अपॉन द ड्यूरेशन कि जिन्हें आप जो है वो डिलीवर कर सकते हैं। ये जो है वो आपको सोचना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है। ये हम सभी चीजों को जो है वो हमारे अनुभव के ऊपर से कह रहे हैं। तो यहाँ पर हमने कवर किया दूसरा पॉइंट कि जिसमें हमने आपको बताया कि आपको वो कुछ मिनट के ड्यूरेशन में कौन से पॉइंट्स आप जो है वो कवर करेंगे उनके बारे में सोच लेना है। अब आगे बढ़ते हैं और इस विषय पर हमारी जो तीसरी और आखिरी टिप हम आपको देना चाहते हैं वो दे रहे हैं, और यह है कि हमें ऑडियंस के साथ इंटरेक्ट करना चाहिए। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। ऑडियंस के साथ इंटरेक्ट अगर आप करते हैं तो ऑडियंस आपके साथ एंगेज्ड रहती है, मतलब कि वो आपकी सभी बातों को सुनती है, समझती है। तो यहाँ पर करना आपको ऐसा है कि इंटरेक्ट जो है वो अलग-अलग तरीकों से करना है। आप जो है वो शुरुआत में ऑडियंस में आपको कोई चीज़ अच्छी लगी हो तो उसकी तारीफ करके उन्हें अप्रिशिएट कर सकते हैं, यह चीज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो है वो आप ऑडियंस को कोई प्रश्न पूछ सकते हैं। वो प्रश्न जो है वो जनरल नॉलेज का हो सकता है। वहाँ पर उस जगह पर आपने कुछ ऑब्जर्व किया हो, उससे रिलेटेड आपको कोई क्वेश्चन करना हो तो वो आप पूछ सकते हैं, ताकि आप ये चेक कर सके कि उनकी ऑब्जर्वेशन की स्किल्स जो है वो कैसी है। इस प्रकार से इंटरेक्ट किया जा सकता है। आप जिन पॉइंट्स के बारे में बताना चाहते हैं उनके बारे में उनको कोई नॉलेज है कि नहीं, ये जानने के लिए आप उन्हें जो है वो उससे जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस कर सकते हैं और उनसे इंटरेक्ट कर सकते हैं। आगे जाकर आप जो है वो किसी एक जो है वो ऑडियंस के मेंबर को या एक से ज़्यादा मेंबर्स को स्टेज पर बुला सकते हैं और उनको जो है वो कुछ प्रैक्टिकली करने के लिए कह सकते हैं या उन्हें कुछ प्रैक्टिकली करवा सकते हैं। ऐसे जो है वो हम ऑडियंस को ज़्यादा जो है वो एंगेज्ड रख सकते हैं। लास्ट में आप क्वेश्चन आंसर सेशन को कंडक्ट कर सकते हैं कि जिसके द्वारा भी जो है वो ऑडियंस आपके साथ कनेक्टेड रहेगी, यह चीज़ की जा सकती है। तो ये सब अलग-अलग तरीके हैं कि जिनकी मदद से आप ऑडियंस को एंगेज्ड रख सकते हैं। एक और बात कहना चाहेंगे ऑडियंस को जो है वो कनेक्टेड रखने के लिए कि जो हमारी वन ऑफ द फेवरेट बातों में से एक है, और वो यह है कि आप ऑडियंस को अफर्मेशंस बुलवा सकते हैं, जो जो पॉजिटिव वाक्य होते हैं कि जो हमें लाइफ के अंदर उपयोगी हो सकते हैं, किसी पर्टिकुलर फील्ड में हमें यूजफुल हो सकते हैं, उन्हें जो है वो बुलवाए जा सकते हैं। तो ये अफर्मेशंस को भी जो है वो बुलवा सकते हैं कि जिससे उनके अंदर थोड़ी और एनर्जी भी आ जाए और वो लोग मोटिवेटेड भी हो जाए। तो इस प्रकार से जो है वो आप इन सारी चीज़ों को कर सकते हैं।
तो ये हमारी तीसरी टिप आप लोगों के लिए है कि आपको ऑडियंस के साथ कंटिन्यूअसली इंटरेक्शन करते रहना है। तो दोस्तों, हमने इस प्रकार से आपको इस वीडियो में तीन टिप्स दी कि जिन्हें फॉलो करके आप अचानक सेमिनार को कंडक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में तो हमने आपके साथ तीन टिप्स को सिर्फ शेयर किया हुआ है, लेकिन अगर आप ऐसा चाहते हैं कि आप हमसे बहुत सारी चीजों को डिटेल में सीखना चाहते हैं तो आप हमसे ट्रेनिंग ले सकते हैं। आप हमारे online live public speaking course को ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर के ऊपर हमारा संपर्क कीजिए, हम आपसे बात करेंगे और आपको एक्सेलेंट पब्लिक स्पीकर बनाएंगे। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you for watching.